एगाइस वेलकम बैक टू दे चैनल और आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे वाट इस एटमिक मास यूनिट ए एम यू तो बात है 1961 की जब बहुत सारे एटम्स डिस्कोवर हो रहे थे और तभी हम लोग को एटम्स का मास जाननेगा था और अभी हम लोग का मालूम है कि वेट ऑफ वन एटम इस इक्वास टू अरॉड टेन डिस्टू माइनस ट्वेंटी सिक्स केजी बट तभी उतने एडवांस इंस्टूमेंट्स नहीं थे कि हम लोग इतने एकुरेसी के साथ एटम का मास जान सके 10 देश्टू माइनस 26 इस वेरी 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 स्मॉल कॉंटिटी तो फिर तभी हम लोगने मास कैसे कालकुलेट किया था इन 1961 हम लोग रिलेटिव मास लेटे थे दोंट वरी एल एक्स्प्रेन यह विदन हेप अग्जांपल सपोज तीन दोस्त है ए बी और समझो कि एका जो वेट है न वह 10 गेजी है बी का जो वेट है न वह 30 गेजी है और जो सी का जो वेट है न वह मानलो 50 केजी है उके और सम्झो अब कि हम लोग अभी है न 1961 में और अगर हम लोग को अब लूग के पास वेइंग मशीन नहीं है सम्झो तो फिर पर न एभी सी इन तीन लोगों को एन अपना वेट कैलकुलेट करने गाई है तो फिर हम लोग क्या कर लेते है कि यह न बोल लेते कि एक ऑन ए एकूर संजो तेरह जो वेट है न वह तू है इनलों को मालूम नहीं है कि इन लोग का ऐट 10 kg 30 kg 50 kg हम लोग को मालूम है पर यह लोग ABC अभी 1961 में इनलों को मालूमन नहीं कि इनलों का वेट कितने है तो फिर हम लोग क्या करते है कि A को बोल देते हैं कि चल तेरा वेट जो है वो 2 है और उनलों को थोड़ी मानूंता है कि यूनिट केजी होता है ग्राम होता है तो फिर हम लोग लेट्स आजम कर लेते कि केजी है हां AMU हम लोग का के यूनिट है तो फिर इन लों ने क्या बोला ब और सी ने कि एको तेरा जो वेत है ना वो 2 2 amu है अभी इस a के 2 amu के रिस्पेक्ट में हम लोग b और c का वेट क्यालिकुलेट करेंगे तो फिर हम लोग है इन लोग को चल तरजु में लेते हैं वह सब्सक्राइब वाइसा बढ़ा वाल तरजु लेते हम लोग अभी मेरा डाय ड्रॉइंग थोड़ा गंदार है तो फिर ऐसा है इधर हम लोग 2 ले रहे हैं और एक में हम लोग है न एको को रखते हैं तो हम लोग ने इसमें एको रख दिया एक और एक में इसमें हम लोग लोग B को रखते अभी थोड़ा हेवी है इसलिए मैंने थोड़ा ड्रॉइब को यह हम लोग का ए हो गया और यह हम लोग का बी हो गया तो फिर अभी जब हम लोग देखेंगे तो हम लोग का मालुम है कि B का जो बेट है वह 30 kg है फिर बी क्या होईगा वो नीचे जाएगा स 3A को क्यों डाला है मैंने Because 1A का जो weight है वो 10 kg है और जब मैं उसको 3 से multiply करूंगा तो 3 into 10 will give me 30 kg तब ही जाके किदर 10 plus 10 plus 10 is equal to 30 will become equal to 30 kg of B और यह दोनों जो है वो equalize हो जाएंगे और अभी दोनों 1 की line में आ जाएंगे बरबर तो फिर अभी हम लोग ने क्या मान लिया है कि A का जो weight है वो 2AMU है इसका एक 2AMU है इसका weight 2AMU है और इसका भी weight 2AMU है तो फिर B का weight कितना आएगा यह दो अभी equalize हो गया तो B का weight कितना आएगा 2 plus 2 plus 2 which is nothing but equals to 6 मतलब B का weight कितना आया 6AMU समझा आप लोगों को हम लोग ने दो तरह जो में इन लोगों को balance किया और A को हम लोग ने 2AMU अजुम कर लिया था और इसके respect में हम लोग ने B का weight calculate कर लिया तो B का weight कितना आया नाया unit में अपने 6AMU इन लोग का मालूम ने है इन लोग का 30 है 10 है 50 है हम लोग को balance कि और हम लोग ने आजुम करके इसको क्या किया कि चल तेरा A को तो बोल रहे है कि तेरा weight चल 2AMU है इन लोग ने बोल जा B और C ने चल तो छोटे हम लोग से तेरा weight जो है वो 2AMU है और इस A के respect में अभी हम लोग B और C का weight calculate कर रहे है क्या बोला मैंने A के respect में B और C का weight calculate कर रहे है अभी चलाओ हम लोग अभी A और C का weight कर रहे होते है so we are calculating the weight of C with respect to A ओके आगे मैंने तारा जो में ले लिया कि तरह जो मालों मैंने सब्जों लेक वास होता है वो बैलन्स करता है ना तभी दोनों weight उसमें अपना weight रखेगा उस पर बाद में सब्जी देगा आपको तभी balance equal एक line में होता है तभी आपको देता है ना वो हाँ चलो अभी हम लोग back to topic एक में कितना होता है चलो एए हम लोग इतना 10 kg के एक में मैंने एको रख दिया कि पिर दूसरे इसमें मैंने सी को रख दिया कि 50 kg का जाड़े एकदम उसको मैंने इधा रख दिया तो आफकोस सी बड़ा है तो यह तरह जो निच्छा आजएगा बराबर ना यह वाला साइड निच्छा आजएगा और अगर हम लोग को equal करने equalize करने गाए के साथ तो फिर हम लोग को कितना एक लेना पड़ेगा तू कि फाई लिया क्यूं फाई लिया जाए है अगर उलोको आ रहा है है अंगे गलिवन लोग करते है नहीं सी पाइबेर की लोग ने जोने और नोगा वह तो व् olmuş टू प्लस टू प्लस तू तो एक इतना हो गया फाइस हो गया तो कितना हो गया टोट ठू अक कि 있어서 कि यि az 10 AMU इतना समझा हम आप लोग क्या हम लोग ने एका वैल्यू जो है ना वह आजूम कर लिया हम लोग के बास वेइंग मशीन नहीं था इसलिए हम लोग ने क्या बॉला कि ए बबा तेरा जो वैल्यू है वह 2 AMU है और इस 2 A के रिस्पेक्ट में हम लोग ने B और C का वैल्यू क्याल्कुलेट कर लिया अगर आप लोग अगर समझा रहे हैं तो मेरे को बताओ कि समझा मेरे पास D है हां तो फिर इसका डी का वेट कितना आएगा समझो अगर डी का जो वेट है ना वह मैंने कंसिडर कर लिया 70 है फिर डी का वेट इन टम्स ऑफ कितना आएगा हम लोग ने कंसिडर किया यूनिट फिर एम यू कितना आएगा वह मेरे को आप आप लोगों से आंसर चाहिए और कमेंट सेक्शन में आप आंसर जरूर कर देना ओके और मैं बताओंगा आपको कि राइट है कि रॉंग है दुसरे कॉपी मत करना तो फिर ऐसे कि रॉंग ने क्या कहता कि 1961 में लोग ने सब क्या मेटिंग और अर्गनेस करके क्या बोला था कि हम लोगे ना कि सी टुएल मास अच्चे से लिए है मास और मदवन क्या होता है कार्बन मास ओफ एटम ऑफ सी टुएल तो को आप्पर स्लिए है मास हैऊ आफ में अफ एटम और मास है कार्बन के तीन आइजोब्टोब से c12 c13 and c14 तो उसमें से मैंने c12 कंसिडर किया c12 मतलब कार्बन का वेट यहां पर कितना है मां कार्बन में कितना 12 है तो फिर मैंने c12 वाला आइजोब्टेप कंसिडर कर लिये c13 और c14 बहुत रेर होता है हो जो मतलब around c13 तो around 1% होता है और c14 तो almost negligible होता है c12 मतलब क्या the sum of the atomic mass is 12 ओके तो मैंने आपको बाद में आइजोटोप सवरा क्या को मालूम पढ़ जाएगा अगर नहीं मालूम पढ़ा है तो मैं वीडियो बना दोंगा उस पर आपको मालूम पढ़ जाएगा तो मैंने mass of atom c12 अब कमालूम ने तो आप स्थिफ चंसीडर करना mass of carbon तो मैंने mass of atom of carbon को कितना consider कर लिया 12 amu मैंने बोल दिया कि जो mass of carbon is equal to 12 amu हम लोग ने इसको consider कर लिया जैसे हम लोग ने देको इधर a को consider कर लिया था 2 amu वैसे हम लोग को आपकी सब elements मतलब जो है ना hydrogen oxygen इन लोग सब लोग को mass calculate करने का इसलिए हम लोग ने क्या बोल दिया कि carbon तेरा जो weight है वह 12 amu है ओके 12 amu ऐसा बोल दिया फिर बाद में अगर mass of one atom of c12 is equals to 12 amu तो फिर 1 amu का कितना value है मैं जस्ट यह 12 यह सेट पर लेके जाओंगा तो इधर 12 multiply हो रहा है amu के साथ उद्धर जाके डिवाइड हो देगा mass of atom of c12 upon 12 this is the formula which you will be finding in your text books समझा भी आप लोगों कि यह formula कैसे आगया हम लोग मतलब यह formula तो easy था है कोई भी रटके जा सकते बड़ उसके पीछे logic क्या था concept क्या था वह important था और यह हम लोग ने यह logic करके कि balance करके balance करके इसा हम लोग करके हम लोग को मिला कि hydrogen का जो वैल्यव है न विट इस और 1.008 यू अभी मैंने यू की लिखा इदर एम्यू की लिखा कि बात में उन लोग ने ना एम्यू को convert किया अनुदर यूनिट में एम्यू का फुल फॉर्म किया है atomic mass unit okay फिर उन लोग ने बात में atomic mass unit का नाम चेंज कर दिया क्या कर दिया यू यू मतलब क्या unified mass यह लोग ने चेंज कर दिया और फिर हम लोग को आयन का भी मिला something i think around 55.85 uh you which is not about your unified mass तो आईसा ही लोग ले this is the all concept of molecular अभी अपको सम्धा द मॉली का निकलने का है H2 का निकलने तो आप अच्टू अज़गे इधर आप H2 लोगे और compare करोंगे weights और वैसा weight compare करके आप carbon के साथ compare और यह कि दो एक के साथ compare करे आप क्या करोंगे आप क्या करोंगे आप simple H2 molecules वेट कर गोगे इसले यह थो ता atomic mass unit relative mass unit यह था now you might be wondering why have we taken carbon as standard because carbon first of all it is abundant what is the meaning of abundant which means that it is available easily in nature second property is that it is moderately reactive now what is the meaning of moderately reactive carbon does not react quickly that it is not highly reactive nor it is less reactive it is in a in between state the third is property is that less isotopes of carbon are present in nature i have mentioned earlier that we are considering c12 carbon and carbon has three isotopes c12 c13 and c14 so what is the difference between them is that c14 has one extra nucleon and c sorry c13 has one extra nucleon and c14 has two extra nucleons as the number of nucleons increases their mass also increases therefore we are considering c12 only which has proper number of nucleons and c12 is present in 99 percent of nature mean which means that total percentage of carbon found in nature out of that 99 percent is c12 and c13 is almost 0.9 percent and c14 is almost you can say negligible so guys this was all about okay i forgot to mention one more point is that uh the weight of one amu was later on found out to be uh 1.66 into 19 there is to minus 24 grams so guys if you have liked this video then please do share it with your friends do not forget to subscribe to the channel and do comment below the answer and do comment your feedback as well so guys thanks for watching this video and stay tuned for the next video as well